इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Penegra 100 tablet PDE पाँच इनहिबिटर नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। यह आपके लिंग में रक्त वाहिकाओं को आराम देकर काम करता है। यह रक्त को लिंग में प्रवाहित होने देता है और यौन उत्तेजित होने पर इरेक्शन उत्पन्न करता है। यदि आप यौन रूप से उत्तेजित हैं तो यह दवा केवल इरेक्शन पाने में मदद करेगी। यह बहुत प्रभावी है, लेकिन यौन क्रिया से कम से कम 30 मिनट पहले लेने की ज़रूरत है। यदि आप नाइट्रेट्स नामक दवाएं भी लेते हैं, अक्सर सीने में दर्द के लिए दी जाती हैं, तो इस दवा को न लें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Penegra 100 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Penegra 100 Tablet एक फॉस्फोएस्टरेज पाँच यानी कि पीडीई पाँच इनहिबिटर है। यह आपके लिंग में रक्त वाहिकाओं को आराम देकर काम करता है, जिससे यौन उत्तेजना पर लिंग में रक्त का प्रवाह बढ़ जाता है। यह आपको यौन क्रिया के लिए उपयुक्त कठोर, सीधा लिंग प्राप्त करने और बनाए रखने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।